Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? I hope सभी लोग अच्छे होंगे। तो friends, social security, computer application और अब फ्रीडम स्ट्रगल। फ्रीडम स्ट्रगल से भी MCQ शुरू करते हैं, ठीक है। मैक्सिमम MCQs करने की कोशिश करेंगे, अलग-अलग सब्जेक्ट से आपको मैक्सिमम MCQ कराने की कोशिश करूंगा, ठीक है। Freedom struggle, Indian freedom struggle as it is आपका टॉपिक मेंशन्ड है UPSC, EPFO, AO, EO के लिए। ऑलराइट, तो मेनली जो है Indian Freedom Struggle की हम बात करते हैं तो 1857 से, revolt of 1857 से हम जनरली शुरू करते हैं, पर अगर आप 2017 का पेपर देखते हो तो कई पुराने क्वेश्चन भी पूछे गए हैं, ठीक है। लेकिन अभी हम पुराने क्वेश्चंस पे फोकस ना करके फ्रीडम स्ट्रगल के ऊपर ही फोकस करेंगे, ठीक है। और 1857 से ही शुरुआत करेंगे। बीच बीच में थोड़े बहुत मैं आपको अ, जो है फ्रीडम स्ट्रगल से पहले के भी क्वेश्चन डालता रहूंगा, एक आधा एक आधा, ताकि अगर वहां से कुछ फंस जाए तो आप इजीली कर सको। ऑलराइट, ड्रिल वही रहेगा, क्वेश्चन आएगा, पॉज करना है, आंसर देना है और आगे बढ़ना है, ठीक है जी। एक्सप्लेनेशन साथ के साथ देखते जाएंगे। चलो, पहला सवाल पूछा क्या गया है, कौन से गवर्नर जनरल के रेन में, कौन से गवर्नर जनरल के कार्यकाल में ईस्ट इंडिया कंपनी ने जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट जो है वो पास किया था? क्या पास किया था? जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट, कौन से गवर्नर जनरल के समय में? ओके, देखो गवर्नर जनरल्स जो होते हैं या वॉइसरॉयज जो होते हैं, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा। और स्पेसिफिकली जो गवर्नर जनरल्स 1850 के बाद के हैं या 1848 के बाद के हैं, मैं आपको कहूँगा William Bentinck, William Bentinck, William Bentinck के बाद के जितने गवर्नर जनरल हैं वो आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। आपको पता होना चाहिए कि कौन से गवर्नर जनरल के समय में क्या हुआ था, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेगा। तो जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट किसके समय में पास किया गया था? लॉर्ड कैनिंग के समय में। किसके समय में पास किया गया था? Lord Canning. Lord Canning जो थे, he was also the first viceroy of India, ठीक है, फर्स्ट वॉइसरॉय ऑफ इंडिया थे। 1857 के रिवोल्ट के बाद जो है वहां की जो क्वीन थी उन्होंने कंपनी को बाहर कर दिया था, ईस्ट इंडिया कंपनी को बाहर कर दिया था और इंडिया की एडमिनिस्ट्रेशन ब्रिटेन की सरकार ने अपने अंडर ले ली थी। ओके, और जो गवर्नर जनरल होता था उसको एक नया टाइटल मिल गया वॉइसरॉय का, तो जो लॉर्ड कैनिंग थे वो फर्स्ट वॉइसरॉय इंडिया के बन गए। ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप लोगों ने याद रखना है। जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट जो है ये अराउंड 1856 में पास किया गया था, लॉर्ड कैनिंग ने इसको पास किया था। जनरली इस एक्ट को भी हम जब स्टडी करते हैं रीजंस, जब हम रीजंस ऑफ revolt of 1857 study करते हैं तब हम वहां पर भी इसको देखते हैं।
ठीक है, कि वन ऑफ द रीजन ये भी बना क्योंकि इंडिया जो था, इंडिया में जो इंडियंस थे उनका ये बिलीफ था, जो हिंदू इंडियंस थे उनका ये बिलीफ था कि अगर वो सी को क्रॉस कर रहे हैं, अगर वो समंदर को क्रॉस कर रहे हैं, समंदर को पार कर रहे हैं, तो वो कास्टलेस हो जाएंगे, they will lose their caste. ये एक सुपरस्टिशियस बिलीफ था, ठीक है। और जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट में कैनिंग ने क्या लिख दिया कि जो भी भारतीय, जो भी ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना में काम कर रहा है, जो भी ईस्ट इंडिया कंपनी की आर्मी में काम कर रहा है, उसको कहीं पर भी लेकर के जाया जा सकता है, even by crossing the sea, उसको सी भी क्रॉस करना पड़ेगा। तो ये भी एक रिजेंटमेंट जो है लोगों के अंदर बना, जिसको हम रीजंस ऑफ revolt of 1857 में डिस्कस करते हैं। तो Lord Canning is the right answer, answer यहाँ पर ऑप्शन सी हो गया। ओके, चलिए, ये यहाँ पर इसकी एक्सप्लेनेशन है जो मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूँ, तो इसमें जाने की जरूरत नहीं है। चलिए next, the revolt of 1857 began on 10 May 1857 at which of the following place. ठीक है, सबसे पहले revolt of 1857 कहां पर शुरू हुआ था? देखो ये तारीख भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि UPSC के वेरियस एग्जाम्स अगर आप उठाओ, UPSC जिनमें जनरल नॉलेज होती है आपका, चाहे वो सीडीएस का एग्जाम हो, चाहे वो आपका आईएएस का एग्जाम हो, चाहे वो आपका अब EPFO का एग्जाम हो 2017 वाला, अगर आप देखो पिछले कुछ 3-4 साल में ना बहुत ज़्यादा फैक्ट्स के ऊपर जो है टारगेट किया जा रहा है, बहुत सारे फैक्चुअल क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो 10 मई 1857 को हम एज अ डेट मार्क करते हैं when the revolt of 1857 actually started. उससे पहले भी हरकतें हो रही थी, कार्रवाई हो रही थी, मंगल पांडे जो है उन्होंने रिवोल्ट कर दिया था, फांसी हो गई थी उनको, पर तब revolt of 1857 की डेट मार्क नहीं की गई थी कि भाई 10 मई को डेट रखी गई थी कि हाँ भाई 10 मई को रिवोल्ट शुरू हो गया। ठीक है, तो ये सबसे पहले कहां पर शुरू हुआ था, कौन सी जगह इसमें बोला जाता है, तो आंसर क्या होगा, बहरामपुर, मेरठ, कानपुर या दिल्ली। देखो सारे ऑप्शंस बहुत कंफ्यूजिंग है क्योंकि कहीं ना कहीं ये सारे जो थे सेंटर्स थे revolt of 1857 के। ठीक है, कहीं ना कहीं सारे ये सेंटर्स थे। Okay, Behrampur was you know linked to Mangal Pandey, Kanpur, Delhi, ये सब भी काफी इन्वॉल्व थे। लेकिन जो आपका revolt of 1857 10 मई को जहां से स्टार्ट हुआ, that was Meerut, that was Meerut. तो आंसर यहाँ पर क्या होगा, ऑप्शन बी। ऑलराइट, चलिए थर्ड क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Third question statement based question है। अगर आप पिछले सालों के पेपर देखते हो तो कहीं ना कहीं रैंडम स्टेटमेंट्स उठा करके पूछ लिया जाता है कि किसकी स्टेटमेंट है। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पर स्टेटमेंट है, it was the British intruder who broke up the Indian handloom and destroyed the spinning wheel. ये स्टेटमेंट किसने दी थी? Option A Karl Marx, Robert Hooke, Lenin या फिर स्टेलिन। ये स्टेटमेंट किसने दी थी? फैक्चुअल क्वेश्चन है वंस अगेन। अब इस तरह के क्वेश्चंस में आप ज्यादा दिल से नहीं लगाना पेपर में बैठ करके, ठीक है, कि मैंने यार इतनी देर हिस्ट्री पढ़ी, मैंने एक महीना हिस्ट्री को दिया, मेरे से क्वेश्चन नहीं सॉल्व हो पा रहा। ये वाले क्वेश्चन वैसे भी सौ में से दस बच्चों के ही सॉल्व होंगे। ये वाले क्वेश्चंस पढ़ाई से नहीं सॉल्व होते, ये वाले क्वेश्चन सॉल्व होते हैं मैक्सिमम MCQ सॉल्व करने से।
ठीक है, क्योंकि प-, कितनी किताबें पढ़ लोगे, किसी एक किताब में से वो स्टेटमेंट उठा करके दे देगा, तो क्या करें, उसमें आपकी गलती नहीं है। तो आंसर इस केस में क्या होगा, आंसर इस केस में आपका ऑप्शन है कार्ल मार्क्स। कार्ल मार्क्स ने ये 1852 में स्टेटमेंट दी थी कि it was the British intruder, British घुसपैठिए थे जिन्होंने इंडिया की हैंडलूम इंडस्ट्री को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय किया और जो स्पिनिंग व्हील था, जो चरखा था, उसको पूरी तरह से रौंद दिया अपने मशीन मेड क्लॉथ, क्लॉथ्स से। ऑलराइट, चलिए next question, fourth question, who was the Mughal ruler at the time of the revolt of 1857? Revolt of 1857 के समय में मुगल बादशाह कौन थे? अब ये देखने में क्वेश्चन बहुत आसान सा लगता है, जिसने पढ़ा है वो बहुत इजीली आंसर कर देगा, पर अगर नहीं पढ़ा तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, तो आंसर इस केस में होगा आपका ऑप्शन ए, बहादुर शाह जफर। ठीक है, जो बाकी के अगर आप ऑप्शंस देखो ये भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप देखो ब्रिटे-, ब्रिटिशर्स ने आके बहुत सारे वॉर्स जो है वो लड़े। तो बहादुर शाह जफर से रिलेटेड तो हमने कह दिया रिवोल्ट ऑफ 1857। ठीक है, अगर आप पीछे जाते हो 100 साल पहले, 100 साल पीछे एक बैटल ऑफ प्लासे लड़ा गया था, बैटल ऑफ प्लासे। उस समय पे जो मुगल बादशाह थे वो कौन थे? वो थे आलमगीर टू। सवाल पूछा जा सकता है, पुराने सवाल पहले भी पूछे गए हैं। अगर आप देखो मुगलों से रिलेटेड सवाल है 2017 के पेपर में, तो ध्यान से सुनते जाना, ये मत सोचना कि नहीं सर अब आप तो प्लासे चले गए तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट ही नहीं है। ठीक है, उसके बाद ये बैटल ऑफ प्लासे लड़ा गया था 1757 में, और फिर एक लड़ाई लड़ी गई थी 1764 में जिसको हम बोलते हैं बैटल ऑफ बक्सर। और बैटल ऑफ बक्सर के समय पे मुगल बादशाह कौन थे? शाह आलम टू। ठीक है, तो आपने ये भी याद रखना है, बहादुर शाह जफर रिवोल्ट ऑफ 1857 के समय पे, आलमगीर टू बैटल ऑफ प्लासी के समय पे, और शाह आलम टू जो थे वो बैटल ऑफ बक्सर के समय पे थे। तो आंसर इस केस में हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं इस वीडियो का। अच्छा, ये एक्सप्लेनेशन गिवन है बहादुर शाह जफर से रिलेटेड कुछ। ओके, तो Bahadur Shah Zafar he was proclaimed the emperor of India. जब रिवोल्ट ऑफ 1857 शुरू हुआ तो बहादुर शाह जफर को एज अ सिंबल यूज किया गया कि ये जो रिवोल्ट हो रहा है ये बहादुर शाह जफर के अंडर हो रहा है। ठीक है, अ, ऐसा क्यों किया गया? क्योंकि मुगल जो राज्य था, जो मुगल राज था, अगर आप देखो 1525 में, 1526 में जो है बाबर आ गया था और उन्होंने क्या कहते हैं बैटल ऑफ पानीपत लड़ा। उसके बाद बीच में 10-15 साल अगर आप छोड़ दो, उसके अलावा अगर आप देखो तो आपकी सिक्सटीन सेंचुरी से लेकर के नाइनटीन सेंचुरी तक या एटीन सेंचुरी तक आप कह लो, एटीन नाइनटीन सेंचुरी तक मुगल रूल ही जो था वो था इंडिया में। ठीक है, तो अराउंड 4 सेंचुरीज हो गई थी कि मुगल रूल इंडिया में चल रहा था, they were ruling at the centre. तो मुगल डायनेस्टी एक सिंबल बन गया था इंडिया की पॉलिटिकल यूनिटी का। ठीक है, तो मुगल रूलर को एज अ सिंबल बनाने का, देखो बहादुर शाह जफर तो बहुत बूढ़े थे उस समय में, वो तो कुछ वैसे ही नहीं कर सकते थे, लेकिन एक सिंबल था कि मुगल बादशाह जो है अब अंग्रेजों के खिलाफ खड़े हो रहे हैं।
ठीक है, और इस चीज से जो सिपाही थे, जो ईस्ट इंडिया कंपनी के सिपाही थे, जो अभी तक ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ये कह रही थी कि ये तो भैया एक सिपाहियों का विद्रोह है, सिपाही जो है रिबेलियन है, तो सिपाही जो चाहते थे वो क्या चाहते थे कि इसको सिर्फ एक सोल्जर्स की म्यूटिनी या सोल्जर्स का विद्रोह ना समझा जाए, इसको एक रेवोल्यूशनरी वॉर समझा जाए जो इंडिया की आजादी के लिए शुरू किया गया है। इसीलिए मुगल बादशाह को, इसलिए भी मुगल बादशाह को जो है सिंबल बनाया गया। ठीक है, और इसी वजह से बाकी के जो इंडिया के चीफ्स थे, छोटे राजा थे, उनको भी ये कहा गया कि वो अपनी लॉयल्टी जो है मुगल एम्परर को शो करें ताकि एक यूनिटी जो है दिखाई जा सके और एक पॉलिटिकली मोटिवेटेड वॉर जो है वो लड़ा जा सके। ठीक है, इसी वजह से जो बहादुर शाह जफर है उनको symbol as a symbol use किया गया था। ओके, चलिए लास्ट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Who was the head of the court of soldiers in Delhi? Delhi के कोर्ट ऑफ सोल्जर्स का कौन हेड था? Who took the decision on behalf of the Mughal Emperor Bahadur Shah Zafar during the revolt of 1857? बताइए जी कौन था, ध्यान से सोच करके। ऑप्शन ए कहता है आपको खान बहादुर, ऑप्शन बी कहता है जनरल बख्त खान, ऑप्शन सी कहता है नाना साहेब, ऑप्शन डी कहता है मौलवी अहमदुल्ला। कंफ्यूजिंग हो सकता है क्योंकि चारों कहीं ना कहीं पार्टिसिपेट कर रहे थे रिवोल्ट ऑफ 1857 में। तो इस केस में आंसर क्या होगा? इस केस में आंसर होगा आपका option B, general Bakht Khan. General Bakht Khan is the correct answer. ठीक है, एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। ठीक है जी, तो नॉमिनल एंड सिंबॉलिक हेड तो मुगल एम्परर थे बहादुर शाह, पर असली क्योंकि वो तो बहुत बूढ़े थे, वो खुद से कुछ डिसीजन नहीं ले पाते थे, very weak ruler he was. तो अल्टीमेटली जो रियल कमांड थी वो कोर्ट ऑफ सोल्जर्स, एक कोर्ट था। अब ये कोर्ट ऑफ सोल्जर्स में 10 मेंबर हुआ करते थे, 6 आर्मी में से और 4 सिविलियन डिपार्टमेंट में से। तो ये कोर्ट ऑफ सोल्जर्स ही जो है सारे डिसीजंस लेता था। और इस कोर्ट ऑफ सोल्जर्स को हेड कौन कर रहा था? जनरल बख्त खान। ओके, और मुगल बादशाह के बिहाफ पे रिवोल्ट को भी किसने लीड किया? जनरल बख्त खान ने। आपसे पूछा जा सकता है इस तरह से भी सवाल कि रिवोल्ट ऑफ 1857 को दिल्ली में कौन लीड कर रहा था, तो आप कह दोगे जनरल बख्त खान। ऑलराइट, और ये कोर्ट ऑफ सोल्जर्स सारे डिसीजन लेते थे। And this court conducted the affairs of the state. जितने भी मुगल साम्राज्य के डिसीजन होते थे वो यही कोर्ट लेता था। एंड डिसीजन हालांकि लिए किसके नाम पे जाते थे? मुगल बादशाह के नाम पर। जैसे आज आप देखते हो भाई पार्लियामेंट कानून बना देती है, लेकिन अल्टीमेटली क्या होता है कि भाई प्रेसिडेंट ने कानून बनाया है, जबकि प्रेसिडेंट तो सिर्फ साइन करता है। ठीक है, तो एक तरह से जो ये 10 लोगों का कोर्ट ऑफ सोल्जर था, ये एक तरह से पार्लियामेंट थी, और जो बहादुर शाह थे वो सिर्फ एक प्रेसिडेंट थे जिनका सिर्फ साइन और सील यूज होता था। ओके, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है पेपर के अंदर। चलिए तो अभी के लिए इतना ही दोस्तों। एक छोटी सी बात आपसे मैं करना चाहूंगा, कुछ एक दो कमेंट्स आए थे कि सर थोड़ा वीडियोस को लंबा बनाइए। देखिए वीडियोस को लंबा या छोटा बनाने से कुछ नहीं होता।
अल्टीमेटली, अ, कितना कंटेंट आपको मिल रहा है वो इंपॉर्टेंट होता है। छोटी वीडियोस बनाने के पीछे एक रीजन है, ठीक है। अगर मैं लंबी वीडियोस बनाने जाऊंगा उसके लिए मुझे ज़्यादा टाइम लगेगा, अ, पीपीटी क्रिएट करने में और वो सब, फिर उसमें आपको टाइम ज़्यादा लगेगा मिलने में। दूसरा, छोटी वीडियोस बनाने का एक रीज़न ये भी है ताकि आप चलते फिरते देख सको। मैं नहीं चाहता कि आपको 2 घंटे 3 घंटे बैठ के मेरी क्लास देखनी पड़े, नहीं, मेरा मोटिव ये रहता है कि 10 से 15 मिनट मैक्सिमम आप मेरी क्लास देखो, 5 क्वेश्चन सीखो, चीज़ें याद करो और बस फिर अपनी पढ़ाई करो, ठीक है। सेल्फ स्टडी क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, सिर्फ यूट्यूब पे वीडियोस देखने से पेपर क्लियर नहीं होते हैं। ऑलराइट, तो मिलेंगे अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye. बाकी की सारी प्लेलिस्ट्स भी आपको यहाँ पर अब मिल जाएंगी, ठीक है, वो भी आप देख सकते हो। So see you in the next lecture, bye.